इस प्रकरंड में बहुत बड़ी involvement है अधिकारियों की जिसको जो करना है जिस तरह का action लेले लेकिन जो सच्चाई है रजिस्ट्री हुई इसको तत्काल निरस्ट की आजाए यह जो अधिकारी है अपनी अगर यह हरकतों से बाज आ जाए ना वो casualty 90% कम की जा सकती है वो माफिय की हिम्मत हुई कि मेरी जमीन जो मैं खरीच चुका हूँ उसको वो लिखवा रहा है कल के डेट में मुझे कहीं गोली मार दी जाएगी जैन साथियों मैं जाबिर शेक परहारी मुंबई से और इस वक्त अगर आप देखेंगे तो मेरे पीछे लाल गन तहसील है और हम तहसील प्रगर्ण में खड़े हैं और हमारे साथ में एक भाई साब खड़े हैं जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के मुख्या योगिय दितनात बार बार ये कहते हैं कि उत्तर प्रदेश भरस्ट चार मुक्त किया जाएगा लेकिन वहीं पर इससे पहले भी अगर आप देखेंगे तो कई बार ऐसा हुआ है कि लाल गन तैसील शेत्र के अंदर कई ऐसे बड़े बड़े स्कैन हुए हैं जिसको हमने ओपन भी किया और जैसा अभी हमारे साथ में एक भाई साब खड़े हैं और ये उस पिता के बेटे हैं जो पिता एर फोर्स में भारती ये वायू सेना में काम करता है देश की रख्शा के लिए लेकिन अफसोस सदा अफसोस कि जो पिता देश की सेना में रक्षा के लिए काम कर रहा है आज उसी का बेटा तैसील के अंदर नियाय के लिए दर-दर भटक रहा है और वो भी एक ऐसा इसकैन कि आप सुनेंगे तो आपके रोंटे खड़े हो जाएंगे हम इन्हीं की जबानी वो जी जी आपका घर कहां पड़ेगा जी गाउं मेरा चुटेरा पड़ता है यह आपका लालगन तैसील में गाउं है जी थाना जो है महिनाजपूर आता है अंतरगत क्या है आप जो इतना यह सारे दस्तावेश में मैटर क्या है कि 2012 में हमारे दादी के नाम से एक जमीन बैनामा कराई गई थी तो वो जमीन पे हम 2013 में दाकिल खारिज हो गई आज तक हम काबिज हैं अभी मेरे को अच्छा आपका नाम चड़ गया उसकी उसके चड़ गया दादी का नाम हमारे दुर्गावती देवी है उनका नाम चड़ अभी मेरे को 17 तारिक को मैं बाहर रहता हूं मैं रहता हूं मेरे को 17 तारिक को जानकारी मिली कि गाउं से ही कि में उसी जमीन को जिसने दादी को बेचा था उनके पिता किसी और को बेचने जा रहे हैं अपने परिवार में बेचने जा रहे हैं यानि एक जमीन के दो खरीद गया उसमें पिता ने वही जमीन हमारे चोहदी को इंकलूड करके पूरी हमारी जमीन करके किसी और को बेच दी है अब उसके लिए मैं चक्कर काट रहा हूं सारे कागच हैं हमारे पास लेकिन जैसे आपके पास यह पेपर है आपके नाम पर पूरी रेजिस्टरी हो गया मैं मेरे को जब जानकारी मिली मैं तुरन भाग के आया हूं सबसे चेकर काट रहा हूं तैसिलदार साब के पास भी मैं गया उन्होंने जो है उस पे जो मैंने application इनको दी अपनी उस पे उन्होंने कानूनगो को करके कि आप इस जानकारी जो पूरा प्रकरण है जिसमें समझ इन हो पाए है dollars यानि आपको इस आप जबंट्री उसको फोन पता रहा है थीचा का पिचासी साल का पिचासी साल का जिसने ओ रिखी है पिचासी साल का आदम maintained वो सीधे जवाब आ रहा है मैंने लिख दिया है आपको जो करना आप कीजिए सीधे यह जवाब आ रहा है जब आपने मुझे जमीन बेची मैंने आपको पैसा दी आपने मुझे जमीन बेची और उसके बाद यहाँ तैसिल में दाखिल खारी जुआ आपका नाम चड़ा तो उस पे फिर किसी दूसरे का नाम चड़ने का मतलब यह होता है कि तैसिल के अधिकारी बरस्ट हैं। इस जमीन के प्रकरण केवल यह जमीन नहीं अभी एक रिसेंटली एक मैटर और हुआ जिसमें मेरे घर की बॉंडरी वॉल को गिरा दिया गया बिना नोटिस के बिना जानकारी के घर पे कोई मौजूद नहीं था तैसिलदार लाल गंच वहां गये है जमीन मेरी बॉंडरी अगर गलत भी है तो नियम तो यह जमीजै नहीं है कि यदो सामने वाले आदू को रास्ता रोक रहे है तो मतलब रास्ता रोक अपके में अनी में बनाया है रास्ता रोकने के नाम पर वह आप जू है अच्छ अब इन्होंने जब मैंने ये सारी चीज़े CM Portal पे IGRS पे डाली तो अपने को बचाने के लिए इन्होंने क्या किया तैसिलदार साब उस समय के थे उन्होंने क्या किया कि नविन पर्ती में जिनका construction था मेरे आगे बढ़ने के बाद उन्होंने फिर उनके किलाफ में 67-1 की कारवाई कर दी आज साल भर हो चुका है साल आज ही के दिन किया था एक साल हो गया है कोई कारवाई नहीं होई मैंने PIL तक दाकिल की PIL पिन को तीन महीने का time bound किया था आज पाच्वा महीना है अभी तक ये कुछ नहीं किया है मेरी जमीन पे लिख के दे दिया कि नक्षा जो है आपके नक्षे में आपकी जमीन चोटी है आसपास की भी चोटी है इसलिए इसका solution नहीं हो सकता है अरे जमीन चोटी है तो रखबा तो मेरा होगा रखबा तो आप पूरा कीजिए सामने सामने नवीन पर्ती है उसमें नवीन पर्ती सामने है यह अगर नाप दे नवीन पर्ती में मेरा एरिया जा रहा है नवीन पर्ती में मैंने रास्ता बना के गाओं वालों को दियां वहाँ से रास्ता नहीं था आज सामने से निकलने के लिए इन्हों ने क्या किया मेरी पूरफ साइड की बाउंडरी वाल तोड़ दी बगल में एक भूमाफिया है उसी भूमाफिये को ये जमीन बिकरी हुई है आपको ये भी बता देता हूँ अगर इस प्रकरंड में उस भूमाफिये को जमीन बिकरी की है इस आदमी ने यानि जिसकी वज़े से आपकी दिवाल तूटी उसी को यह जमीन इस प्रकरंड में बहुत बड़ी इंवाल्मेंट है अधिकारियों की मैं खुले तौर पर कहता हूं और मैं कहता हूं मेरे उपर जिसको जो करना है जिस तरह का एक्शन ले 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 लेकिन जो अब परिशान हो रहा हूं तो मैं अपने लिए बात करूंगा मैं साल भर से परिशान हो रहा हूं साल भर से चलिए ठीक है अब्दुरहिम भाई थोड़ा यह दिखाए यह यह लीजिए यह दिखिए यह मेरे दादी के नाम से जो जमीन थी इसके दाकिल खारीच जब हो गया था उसके पेपर है जी कोई मुकदमा नहीं था उस जमीन पर कुछ भी नहीं था ठीक है अचे यही चोहदी है आप इसको ध्यान से देखेंगे जो अभी 17 तारीक को जो परजी रजिस्ट्री हुई है सेम चोहदी उसमें भी दिखेगी आपको मतलब कि मेरी जमीन तक भी बेच दी उस आदमी में अब बेची किसको है जिस आदमी को बेची है उसी की इन्वाल्मेंटी उ इस पक शिजाच की जाए और पहली चीज यह और यह जो फरजी रजिस्ट्री हुई इसको तत्काल जो है निरस्त किया जाए इसके लिए मैं किसी कानू मैं और इसे भरस्ट अधिकारिया करमचारियों का क्या होगा देखें मैं आपको सीधे बता देनो कितना दोड़नू कि यह लोग बचके निकल जाना है इनको बहुत चत्रिछाया जो है ना इनकी वो इनको कुछ नहीं होने देंगी मैं लड़ते रहूँगा लड़ते रहूँगा हो सकता है यारी आप मानते हैं कि भरस्टचार खतम नहीं वाला है कभी नहीं खतम होने वाला है चाहिए योगी कोई आ जाए क्योंकि देखिए आप एक चीज समझ लीजे 90 परसेंट जो इस सब मैटर में जो कैजवल्टी होती है ना अगर ये लोग अपनी जो अधिकारी है ना अपनी अगर ये हरकतों से बाज आ जाए ना वो कैजवल्टी 90 परसेंट कम की जा सकती है आज ये नौबत आज उस आदमी की उस भूमाफिय की हिम्मत हुई कि मेरी जमीन जो मैं खरीच चुका हूँ उसको लिखवा रहा है अब क्या होगा कल के डेट में मैटर और बढ़ेगा किसी का कोई सपोर्ट नहीं मिलना पुलिस अपनी हाथ कड़े कर चुके है कि राजसों का मैटर है होग धन्यवाद तो यह जैसा भी आपने देखा हमारे साथ में यह भाई साथ थे और इन्होंने बहुत ही गंभीर आरोप सरकार के उपर भी लगाए हैं और सरकारी अधिकारी और करमचारियों पर भी लगाए हैं लेकिन वही ताज्यूप की बात यह है कि जिस भूमाफिया को लेकर इनकी बाउंडरी तोड़ी गई उसी भूमाफिया को वो जमीन बेची गई अलीगल तरीके से और जिस तरीके से चोरी छुपे रेजिस्टरी की गई यह भी अपने आप में बहुत बड़ा स्कैन है और वहीं पर यह भाई साब का यह भी आरोप है कि कल को अगर मुझ है कि उत्तर परदेश मुक्त भरष्ट चार मुक्त की बात करने वाली अधितनात योगी की सरकार इस व्यक्ति को इनसाफ दिला सकती है कि नहीं दिला सकती जी जी बता हूंगा यह इनसाफ मेरा नहीं मेरे पिता जी इंडियन एर फोर्स में है ठीक है वो अपने ड्यूटी क आज अगर वो चाहे होते तो उपर से कई जगा सोर्स लगा कि यह लगा कि इस मैटर में लेकिन इमानदारी से वह आदमी अपने ड्यूटी कर रहा है उस इमानदारी का सिला यह हो रहा है कि साल भर से भूमी के प्रक्रण में बस चक्कर काट रहा हूं मैं चलिए तो जैसा भी आपने देखा कि ये परेशान हाल है और जिस तरीके से ये अपनी जॉब छोड़ के लगतार तैसिल के चक्कर काट रहे हैं और इनके पिता जी भी एक एर फोर्स सैनिक है जो देश की रक्षा कर रहे हैं अब देखना ये है कि इसमें सासन पर सासन किस तरीके की भूमिका निभाता है कैमरामेन अब्दुरहीम के साथ में जाबिर शेक परहारी मुंबई से